Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So ये वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के अपकमिंग लेवल्स, क्या क्या पॉसिबल है ये वीक में हमें क्या लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, कौन से लेवल्स पे आपको ज्यादा ध्यान देना है और आपका व्यू क्या होना चाहिए, बुलिश या बेरिश। सो स्टार्ट करते हैं। मैंने आपको लास्ट वीक के वीडियो में क्लियरली बताया था कि निफ्टी का व्यू है वो बुलिश रहेगा और 13,000 के आसपास कोई भी डिप मिलेगा काफी अच्छा बाय रहेगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप पहले वो वीडियो देख लो तो आपको कंटिन्यूएशन में समझ में आएगा। 13,000 एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट बन चुका है। अब 13,000 के आसपास कोई भी डिप मिलेगा काफी अच्छा बाय रहेगा। मैंने आपको टारगेट भी दिया था 13,400, 13,500। अब हम लोग यहाँ से एनालिसिस करते हैं और क्या-क्या पॉसिबिलिटीज है वो चेक करते हैं। 13,300 के आसपास अभी निफ्टी ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ से अगर नेक्स्ट साइकोलॉजिकल हर्डल की बात करूं तो वो आता है 13,500, क्योंकि राउंड ऑफ नंबर है। 13,500 एक साइकोलॉजिकल लेवल हो सकता है जहां पर निफ्टी एक रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। बट यहाँ से जो मोमेंटम है मुझे लगता है यहाँ से 13,500 आने के चांसेस काफी ज्यादा है। 13,450, 13,470 के आसपास आपका टारगेट होना चाहिए एज अ ट्रेडर। 13,450, 470 अगर मिलता है, एक बार आपको लॉन्ग पोजीशन थोड़ा स्क्वायर ऑफ कर लेना चाहिए और 13,500 लेवल का वेट करना चाहिए। अगर 13,500 भी क्रॉस कर लेता और सस्टेन कर लेता है तो 14,000 के भी चांसेस आने के बढ़ जाते हैं। लेकिन 13,500 के ऊपर क्लोजिंग देना चाहिए तो ये पॉसिबल है। 13,500 एक राउंड ऑफ नंबर है, साइकोलॉजिकल हर्डल है, हो सकता है वहां पर एक रेजिस्टेंस ले और वापस हमें करेक्शन देखने को मिले या प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले। बट ओवरऑल जो ब्रॉडर रेंज मुझे लग रहा है वो लग रहा है 13,000 से 13,500, ये 500 पॉइंट की रेंज में निफ्टी रह सकता है। सो 13,450, 13,470 के आसपास आपको लॉन्ग पोजीशन में प्रॉफिट बुक करने की राय होगी। 13,500 के ऊपर अगर क्लोज दे देता है तो वापस आप फ्रेश लॉन्ग बना सकते हो 14,000 तक के टारगेट के लिए। और अगर 13,500 के ऊपर क्लोजिंग नहीं देता है तो निफ्टी का व्यू थोड़ा सा साइडवेज हो जाएगा, रेंज बाउंड हो जाएगा और 13,000 से लेके 13,500 ये रेंज में निफ्टी कहीं ना कहीं कंसोलिडेट कर सकता है। तो आपको ये लेवल्स पे ध्यान देना है, 13,000 से लेके 13,500। व्यू अभी भी बुलिश ही है, यहाँ से 100-150 पॉइंट की रैली हमें और देखने को मिल सकती है निफ्टी में। 13,450 एंड 13,470 के लेवल्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हो निफ्टी में। अब बैंक निफ्टी देखते हैं। बैंक निफ्टी ने क्लीन एंड क्लियर एक फ्रेश ब्रेकआउट कैंडल बनाया और एक बड़ा ग्रीन कैंडल बनाया काफी अच्छे वॉल्यूम के साथ। 30,000 के ऊपर क्लोजिंग दिया है तो वो भी एक स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव साइन है।
अब यहाँ से जो टारगेट्स आते हैं वो 31,000 तक के आते हैं। सो 31,000, 31,500 ये मैंने आपको टारगेट्स पहले भी वीडियो में बताए हैं, अभी भी मैं वापस वही टारगेट दे रहा हूँ, 31,000 एंड 31,500 ये लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं बैंक निफ्टी में। 31,000 के आसपास अगर आपको बैंक निफ्टी मिलता है, लॉन्ग पोजीशंस में आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए और, और स्ट्रिक्टली ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपको फॉलो करना चाहिए, क्योंकि 31,000, 31,500 के आसपास कहीं ना कहीं जाके बैंक निफ्टी फंस सकता है, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट हर्डल लेवल्स है बैंक निफ्टी के लिए। सो ओवरऑल अभी भी बुलिश व्यू है, यहाँ से 31,000 तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। कोई भी डिप मिलता है 29,800 के आसपास या 30,000 के आसपास, काफी अच्छा बाय रहेगा 31,000 तक के टारगेट के लिए। अब हम लोग स्टॉक्स पे ध्यान देते हैं। सबसे पहला स्टॉक होगा इंडसइंड बैंक, 900 के ऊपर क्लोज हुआ है, काफी अच्छा वॉल्यूम है, ट्रेंड भी ऊपर है, आप देख सकते हो क्लीन एंड क्लियर, और 52 वीक फ्रेश ब्रेकआउट भी हमें देखने को मिल रहा है इसमें। काफी अच्छे वॉल्यूम के साथ हमें बाइंग देखने को मिल रही है। इंडसइंड बैंक मुझे लगता है यहाँ से 970 तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। 970 पहला टारगेट होगा, 1000 सेकंड टारगेट होगा। तो ये दो टारगेट्स के लिए आप ट्रेड कर सकते हो इंडसइंड बैंक में। 900 के आसपास कोई भी डिप मिलता है काफी अच्छा बाय रहेगा। 880 का आपको स्टॉप लॉस मेंटेन रखना है। 970 का फर्स्ट टारगेट हो सकता है और 1000 का सेकंड टारगेट हो सकता है। सो सबसे पहला स्टॉक होगा इंडसइंड बैंक बाय। स्ट्रक्चर काफी अच्छा लग रहा है, बाइंग की तरफ आपको ज्यादा ध्यान देना है। नेक्स्ट स्टॉक लॉन्ग की तरफ आपको ध्यान देना है एक्साइड इंडस्ट्रीज। एक्साइड इंडस्ट्रीज में अगर आप देखो flag pattern clean and clear बन रहा है और इसने फ्रेश ब्रेकआउट दिया था 178 के ऊपर और उसी के ऊपर लेवल के ऊपर सस्टेन कर रहा है। फ्लैग एंड पोल ब्रेकआउट हमें इसमें देखने को मिल सकता है और यहाँ से मुझे लगता है 200 तक ये जा सकता है। तो 195 एंड 200 तक के टारगेट के लिए आप इसमें ट्रेड कर सकते हो। कोई भी डिप मिलता है 180 के आसपास काफी अच्छा बाय रहेगा। 176 का आपको स्टॉप लॉस मेंटेन रखना है और दो सौ रुपए तक के टारगेट के लिए आप इसमें ट्रेड कर सकते हो। सो सेकंड स्टॉक रहेगा Exide Industries buy. Third stock होगा रामको सीमेंट बाय। रामको सीमेंट भी अगर आप देख सकते हो स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में काफी अच्छी बाइंग हमें देखने को मिल रही है। और अगर आप लास्ट 3-4 दिन का कैंडल देखो तो काफी अच्छे टेल्स ये छोड़ रहा है नीचे की तरफ, यानी नीचे की तरफ इसमें बाइंग आ जाती है बार बार और डे एंड पे क्लोजिंग के टाइम ऊपर की तरफ ही क्लोजिंग दे रहा है। मुझे लगता है यहाँ से 950 तक के लेवल्स हमें इजीली देखने को मिल सकते हैं रामको सीमेंट में। सो 870 के आसपास कोई भी डिप मिलता है काफी अच्छा बाय रहेगा। 850 का स्टॉप लॉस आपको मेंटेन रखना है इसमें और 950 और 970 तक के टारगेट के लिए आप इसमें ट्रेड कर सकते हो। यहाँ से 8 से 10% का आपको हमें देखने को मिल सकता है रामको सीमेंट में। तो रामको सीमेंट काफी अच्छा बाय रहेगा अपकमिंग वीक के लिए। सो मैंने आपको तीन लॉन्ग ट्रेड दिए, IndusInd bank buy, Exide buy and Ramco cement buy. अब हम लोग दो वीक स्टॉक भी देखते हैं जिनका स्ट्रक्चर काफी वीक लग रहा है और हमें सेलिंग देखने को मिल सकती है अपकमिंग वीक में। पहला स्टॉक है अंबुजा सीमेंट। अंबुजा सीमेंट का स्ट्रक्चर मुझे काफी वीक लग रहा है, स्ट्रॉन्ग सेलिंग हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पर आप देख सकते हो इसने राउंडिंग टॉप फॉर्मेशन बनाया है और इसने clean and clear trend line भी ब्रेक किया है। ट्रेंड लाइन ब्रेक किया है, राउंडिंग टॉप फॉर्मेशन बन रहा है, काफी अच्छे वॉल्यूम के साथ हमें सेलिंग देखने को मिल रही है।
बड़े बड़े रेड कैंडल्स फॉर्म होना चालू हो गए हैं। तो मुझे लगता है इसमें आने वाले दिनों में 225 और 220 तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। सो यहाँ से 10-15 परसेंट का डाउनफॉल हमें देखने को मिल सकता है अंबुजा सीमेंट में। काफी अच्छा शॉर्ट रहेगा अगर कोई भी बाउंस मिलता है 255 के आसपास। 260 का आपको स्टॉप लॉस मेंटेन रखना है क्लोजिंग बेसिस पे, और नीचे में 220 225 तक के टारगेट के लिए आप इसको शॉर्ट कर सकते हो। सो अंबुजा सीमेंट काफी वीक लग रहा है, शॉर्टिंग की तरफ आपको ज्यादा ध्यान देना है। लास्ट स्टॉक होगा एसआरटी फाइनेंस। एसआरटी फाइनेंस का स्ट्रक्चर भी मुझे काफी वीक लग रहा है। अगर आप मेरा Telegram Channel फॉलो करते हो तो मैंने एसआरटी फाइनेंस Intraday में सेल भी दिया था और उसमें काफी अच्छा प्रॉफिट भी आया था। इसमें अगर आप देखो एक बेरिश एनगल्फिंग पैटर्न बना है काफी अच्छे वॉल्यूम के साथ। इसका कंफर्मेशन सेलिंग यहाँ पे हो चुका था। यहाँ पे इनसाइड कैंडल बना, दो कैंडल और एक, एक वापस रेड कैंडल हमें देखने को मिला है। मुझे लगता है ये स्टॉक 920 तक इजीली आ सकता है। यहाँ से सत्तर अस्सी रुपए का फॉल हमें इजीली देखने को मिल सकता है। सो काफी अच्छा शॉर्ट रहेगा। 1020 के आसपास कोई भी बाउंस मिलता है काफी अच्छा शॉर्ट रहेगा। 1040 का आपको स्टॉप लॉस मेंटेन रखना है इसमें। 920 तक के टारगेट के लिए आप इसमें ट्रेड कर सकते हो। तो लास्ट स्टॉक होगा एसआरटी फाइनेंस। काफी अच्छा शॉर्ट लग रहा है और इसका चार्ट स्ट्रक्चर मुझे काफी वीक लग रहा है। इसमें आपको सेलिंग की तरफ ज्यादा ध्यान देना है। सो ये था एनालिसिस अपकमिंग वीक का। मैंने आपको निफ्टी बैंक निफ्टी बताया, व्यू बुलिश है और 13,500 एंड 31,000 ये मैंने टारगेट बताया आपको। तीन स्टॉक्स मैंने बाई दिए हैं, इंडसइंड बैंक, एक्साइड और रामको सीमेंट। ये तीनों स्टॉक पे आपको बाइंग की तरफ ज्यादा ध्यान देना है। और दो स्टॉक मैंने सेल दिए, अंबुजा सीमेंट और एसआरटी फाइनेंस। ये दोनों स्टॉक पे आपको शॉर्टिंग की तरफ ज्यादा ध्यान देना है। अगर निफ्टी का व्यू में कुछ भी चेंज होगा या लेवल्स में कुछ चेंजेस होगा, अगर स्टॉक्स में कुछ लेवल्स में चेंजेस होगा तो मैं मेरे Telegram Channel में आपको बता दूंगा। ये मेरा Telegram Channel है, आप Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो। और यहाँ पर Telegram Channel में ज्वाइन होने के फायदे ये हैं कि मैं आपको Intraday ट्रेड्स भी देता हूँ और यहाँ पर आपको इंडेक्स ऑप्शंस के बाइंग कॉल्स भी मिलते हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में। सो वो भी आपको मिलते हैं, प्लस Intraday ट्रेड्स भी मिलते हैं आपको कैश मार्केट में, और प्लस आपको इसमें लर्निंग वेबिनार्स भी मिलते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने एक लर्निंग वेबिनार भी किया था अभी। सो इसमें आपको लर्निंग वेबिनार्स भी मिलते हैं, bank Nifty Nifty options calls भी मिलते हैं, plus cash market intraday trades भी मिलते हैं। सो आप Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, इसमें मैं आपको अपडेट कर दूंगा अगर लेवल्स में कुछ भी चेंजेस होगा निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के और स्टॉक्स के लेवल्स में। और मैंने फ्राइडे को बैंक निफ्टी सेल किया था 29,740 में, 29,600 का मैंने टारगेट दिया था, 29,550 तक लो बनाया और इसमें मेरा टारगेट भी अचीव हुआ है। ये मैंने यहाँ पर हाईलाइट किया हुआ, आप देख सकते हैं। मेरा टारगेट अचीव होने के बाद एक शार्प रिकवरी हमें देखने को मिली है। हम लोगों ने Intraday में सेलिंग करके भी पैसा कमाया है फ्राइडे को, वो ट्रेड मैंने यहाँ पर हाईलाइट किया हुआ है, तो आप देख के कंफ्यूज मत होना। बट ओवरऑल ब्रॉडर व्यू है वो बुलिश ही है। 31,000 तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं बैंक निफ्टी में। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks lot for watching the video. See you in the next video.